प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता प्रेम कौशल ने जारी बयान में प्रदेश में बढ़ते कोरोना पॉजिटिव मरीजों तथा संक्रमण की वजह से मृत्यु दर में दिन प्रतिदिन हो रही बढ़ोतरी पर चिंता व्यक्त करते हुए प्रदेश सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि वर्तमान स्थिति के लिए पूर्णतः प्रदेश सरकार दोषी है। यदि सरकार ने प्रदेश के बाहर से आने वाले लोगों के लिए कोरोना प्रोटोकॉल के तहत नियमों का निर्धारण किया होता तो आज इस महामारी के संक्रमण में प्रदेश प्रथम स्थान पर नहीं होता। कांग्रेस प्रवक्ता ने मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को पलटू राम की संज्ञा देते हुए कहा कि वर्तमान सरकार द्वारा लिए गए निर्णय को लागू होने से पहले ही पलट दिया जाता है। प्रतिदिन पूर्व में लिए गए निर्णय को बदलने में सरकार और मुख्यमंत्री की स्थिति जनता की नज़र में हास्यास्पद बन चुकी है। कांग्रेस प्रवक्ता प्रेम कौशल ने कहा कि इतनी कमज़ोर और मजबूर सरकार हिमाचल के इतिहास में कभी नहीं हुई। भाजपा का केंद्रीय नेतृत्व अपनी सुविधा तथा इच्छा के अनुरूप सरकार को हाँक रहा है और मुख्यमंत्री की हैसियत यस बॉस वाली हो चुकी है। प्रदेश के अंदर वर्तमान नेतृत्व राजनीतिक और प्रशासनिक दोनों पहलुओं से पूरी तरह फेल हो चुका है। न शासन प्रशासन पर पकड़ है और न ही पार्टी के नेताओं पर। सरकार तथा भाजपा में असंतोष एवं बिखराव अपनी सीमाएँ पार कर चुका है।
दिन प्रतिदिन प्रदेश के अंदर कोरोना महामारी के बढ़ते मामले और इस संक्रमण के चलते तेज रफ्तार पकड़ती मृत्यु दर प्रदेशवासियों के लिए गंभीर चिंता का विषय है। प्रदेश सरकार कोरोना महामारी के इस संक्रमण को नियंत्रित करने में, रोकने में पूरी तरह से विफल रही है। प्रदेश के बाहर से आने वाले जो लोग हैं, चाहे वो पर्यटक हैं, चाहे किसी और दृष्टिकोण से प्रदेश के प्रदेश के अंदर प्रवेश कर रहे हैं, अगर उनके लिए कोरोना प्रोटोकॉल के तहत नियमों का निर्धारण और उनका सख्ती से पालन किया जाता तो आज हिमाचल प्रदेश इस संक्रमण में पूरे देश के अंदर प्रथम स्थान पर नहीं होता। सरकार की ठोस नीति के अभाव में लाहौल स्पीति जैसे दुर्गम ज़िले में भी आज कोरोना महामारी रफ्तार पकड़ रही है। इसके संक्रमण के मामले बढ़ते जा रहे हैं और प्रदेश की सरकार एवं मुख्यमंत्री सुबह एक फैसला लेते हैं, दोपहर को दूसरा लेते हैं और शाम होते होते सुबह और दोपहर को लिए गए जो फैसले हैं उनको पलट दिया जाता है। और अब तो सरकार और मुख्यमंत्री की स्थिति इतनी हास्यास्पद हो गई है कि आम जनता मुख्यमंत्री को पलटू राम के नाम से जानने लगी है, पहचानने लगी है। इतनी कंफ्यूज सरकार हिमाचल प्रदेश के इतिहास में अब तक नहीं हुई। प्रशासन के लोग, शासन के लोग असमंजस में हैं, उनको पता नहीं चलता कि किस आदेश को माना जाए। जब तक वो एक आदेश की अनुपालना शुरू करते हैं उसको बदल दिया जाता है, दूसरा आदेश आ जाता है। दरअसल प्रदेश में सरकार को जो चलाने का एक तरीका है उसमें मुख्यमंत्री मजबूर और असहाय नजर आते हैं। छोटी से छोटी चीज़ का फैसला जो है वो भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व प्रदेश सरकार के ऊपर थोपता है और उन्हीं की इच्छा के अनुसार प्रदेश में सरकार चल रही है। मुख्यमंत्री ऐसा प्रतीत होता है कि एक नॉमिनल हेड ऑफ गवर्नमेंट है। वास्तव में सरकार जो है उसको चलाने वाले लोग कोई और हैं और इसी व्यवस्था की वजह से आज प्रदेश के अंदर चाहे विकास के काम हों, चाहे इस महामारी से पार पाने की बात हो, शासन प्रशासन को चुस्त दुरुस्त करने की बात हो, आम जनता को न्याय देने की बात हो, हर क्षेत्र में कंफ्यूजन है, हर क्षेत्र में असमंजस है, हर क्षेत्र में स्थिति अस्पष्ट है। सरकार इतनी मजबूर और असहाय है कि ना कोई निर्णय ले सकती है, ना निर्णय लेने के बाद मजबूती के साथ, शक्ति के साथ, राजनीतिक इच्छा शक्ति के साथ उसके ऊपर अमल कर सकती है।